Nucleotides, chemical composition of nucleotides. First the contents, nucleotides, parts of nucleotides and types of nucleotides. First the nucleotides. Students, अगर हम Nucleotides की बात करते हैं तो जो बायोमॉलिक्यूल्स हैं उसमें जो four major types of biomolecules हैं, जिनमें फर्स्ट वन कार्बोहाइड्रेट है, then lipids है, then proteins हैं। तो जो चौथी टाइप है biomolecule, they are nucleotides and the nucleic acids. तो बेसिकली फिर न्यूक्लियोटाइड जो है they are representing the fourth major group of biomolecules. तो Nucleotides को अगर हम बॉडी के अंदर देखते हैं, एक तो they are having very important roles, उनके बहुत सारे इंपॉर्टेंट रोल हैं जो सेलुलर एक्टिविटीज़ के अंदर वो परफॉर्म करते हैं, और इसके अलावा they are also the building block of the nucleic acids. तो इसके दो इंपॉर्टेंट रोल्स हैं। Number one, they are performing very important activities within the cell, and second one, they are making the large macromolecules DNA and RNA, nucleic acid जिसको हम बोलते हैं। What is the chemical composition, या फिर हम कह सकते हैं कि इसके जो डिफरेंट पार्ट्स ऑफ Nucleotides कौन कौन से हैं। तो Nucleotides के थ्री बेसिक कंपोनेंट्स जो मौजूद हैं। Number one is the five carbon sugar, जिसको हम पेंटोज शुगर भी बोलते हैं। सम टाइम ये राइबोज होती है, सम टाइम ये डीऑक्सी राइबोज होती है। तो दूसरा इसका इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है phosphate group. Third one is the nitrogen containing base. इसके तीन इंपॉर्टेंट ग्रुप्स हैं जो तीनों ग्रुप्स मिलकर एक न्यूक्लियोटाइड को बनाते हैं। तो इसमें अगर हम डायग्राम को देखें, pentose sugar, pentose mean five carbon sugar, तो फाइव कार्बन शुगर ये पहला कंपोनेंट है इसका। उसके बाद एक phosphate group, phosphate group is the second component of this nucleotide, and our nitrogen base, nitrogen base जो है बेसिकली ये third component of the nucleotide होगा। अब nucleotides they are of different types. अगर हम टाइप्स ऑफ Nucleotides की बात करते हैं तो Nucleotides को हम डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं ऑन टू मेन बेसिस। दो मेन वजूहात हैं जिसकी वजह से हम इसको क्लासीफाई कर सकते हैं। नंबर वन है classification of nucleotide on the basis of pentose sugar. कुछ Nucleotides वो हैं जिनके अंदर जो फाइव कार्बन शुगर है वो डीऑक्सीराइबोज है, और कुछ वो हैं जिसके अंदर राइबोज है। Those nucleotides which have ribose as their pentose sugar, they are called as the ribonucleotides. और इस तरह से वो न्यूक्लियोटाइड जिनके अंदर डीऑक्सीराइबोज मौजूद है, they are called as the deoxy राइबोन्यूक्लियोटाइड्स। अच्छा, राइबोज और डीऑक्सीराइबोज में जो बेसिक डिफरेंस है वो उनके कार्बन नंबर टू के ऊपर ऑक्सीजन का मौजूद होना या एबसेंट होना है। जैसे अगर आप डायग्राम में जो फर्स्ट वन है इसको अगर हम आप देखेंगे तो ये इसमें ऑक्सीजन मिसिंग है, तो दिस इज़ द डीऑक्सीराइबोज। जबकि सेकेंड वन जो हमारे पास है उसमें कार्बन नंबर टू के ऊपर हाइड्रोक्सिल ग्रुप मौजूद है, यानी ऑक्सीजन मौजूद है, तो इट इज़ द राइबोज। तो राइबोज अगर है तो फिर राइबोन्यूक्लियोटाइड, और अगर डीऑक्सीराइबोज मौजूद है फिर डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियोटाइड। दूसरा पैटर्न जिसकी बेस के ऊपर हम Nucleotides को क्लासीफाई कर सकते हैं वो है नाइट्रोजन बेसिस। Nucleotides के अंदर there are four types of nitrogen bases which are present. Four types of nitrogen bases हैं। जो फर्स्ट वन है एडिनिन है, देन गवानिन, देन साइटोसिन। और इसके बाद अगर डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड है तो उसमें थाइमिन होगा, और अगर सिंपल राइबोन्यूक्लियोटाइड है तो फिर उसके अंदर यूरासिल मौजूद होगा। तो अब ये चारों बेसिस हैं, तो इन चारों बेसिस के लिहाज से न्यूक्लियोटाइड जो है वो, फ़र्ज़ करें जिस एक न्यूक्लियोटाइड है उसके अंदर एडिनिन पाई जाती है, तो अब हम उसको कहेंगे इट इज़ एडिनोसिन न्यूक्लियोटाइड। इसी तरह से अगर एक के अंदर गवानिन पाई जाती है तो हम उसको कहेंगे गवानोसिन न्यूक्लियोटाइड। एक न्यूक्लियोटाइड के अंदर अगर साइटोसिन पाई जाती है तो हम उसको कहेंगे साइटिडीन न्यूक्लियोटाइड। अगर एक न्यूक्लियोटाइड के अंदर थाइमिन मौजूद है that will be called as the thymidine nucleotide, और अगर अगर उसके अंदर यूरासिल मौजूद है तो that will be called as the uridine nucleotide. यानी न्यूक्लियोटाइड का जो नेम है वो उनकी नाइट्रोजन बेस के हिसाब से होगा। अब शुगर डीऑक्सीराइबोज या राइबोज शुगर और इन चारों में से कोई एक नाइट्रोजन बेस जो है वो, ये दोनों चीज़ें मिलकर न्यूक्लियोटाइड का नेम जो है वो कंप्लीट करती हैं। जैसे अगर राइबोज शुगर है और साथ जो है वो थाइमिन मौजूद है, ठीक है, तो उसके लिए हम जो है वो फिर जो डिफ उसका जो नेम रखेंगे हम, जैसे अगर राइबोज शुगर है, राइबोज शुगर के साथ अगर एडिनिन मौजूद है तो फिर हम उसको कहेंगे it is the adenosine nucleotide. अगर राइबोज के बजाय डीऑक्सी राइबोज है और एडिनिन मौजूद है तो हम इसको कहेंगे डीऑक्सी एडिनोसिन न्यूक्लियोटाइड। यानी डीऑक्सी का लफ्ज़ जो है मेंशन करेंगे। तो अगर राइबोज वाले जो होंगे उसको हम A T P, G T P, C T P, D T P, यानी सिंपल। लेकिन अगर डीऑक्सी राइबोज है तो फिर हम उसके लिए D A T P, D G T P, तो डीऑक्सी के लिए हम डी का वर्ड जो है वो साथ यूज़ करेंगे। अच्छा, कुछ राइबो न्यूक्लियोटाइड, कुछ ऐसे हमारे पास Nucleotides हैं जो कि लेस कॉमन है but they are very important. उसमें हमारे पास जिनको यानी कि बहुत ज़्यादा एज ए न्यूक्लियोटाइड जो हम इसमें ज़्यादा स्टडी इन चारों को करते हैं, लेकिन दो तीन ऐसे हैं जो they are also nucleotide in nature, जैसे साइक्लिक ए एम पी है, एफ ए डी है, एन ए डी है, they are also the examples of nucleotides.